Necessary. No.
तो मध्य प्रदेश में उनकी सरकार जारी है, राजस्थान में भी सरकार जारी है, छत्तीसगढ़ में भी जारी है, तेलंगाना में जारी, सॉरी उल्टा बोल दिया।
Another one.
ऐसी मशीन लगाऊंगा, इस साइड से आलू घुसेगा, उस साइड से सोना निकलेगा। आटा 22 रुपए litre. Speaker madam, when, sorry, Chairman sir.
Uday India, Uday India.
पत्रकारिता एक गंभीर पेशा है। लगातार खबरों से जूझते रहना एक पत्रकार की नियति होती है। लेकिन इस दौरान कुछ ऐसे लम्हे भी आते हैं जब आपकी सारी गंभीरता धरी की धरी रह जाती है और आप ठहाके मारने लगते हैं। और यह मौका देते हैं कांग्रेस के युवराज राहुल गांधी। जब से राहुल गांधी ने कांग्रेस को उठाने का बीड़ा उठाया तब से उनका बेड़ा गर्क होता जा रहा है। 55 वर्षीय युवा राहुल गांधी अपने भाषण में अक्सर कुछ ऐसी बातें कर जाते हैं कि हंसना आपकी मजबूरी हो जाती है। हालांकि कभी-कभी मन में यह बात भी आती है कि राहुल गांधी तो पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी के सुपुत्र हैं, लेकिन शायद उनको राजनीति की मूलभूत सोच, भारतीय संस्कृति और देश की समस्याओं के बारे में समझ थोड़ी कम है। लेकिन राहुल भैया तो विदेश में पढ़े हैं। कहां पढ़े हैं? विदेश में पढ़े हैं। उनको तो ज्ञानी और गुणवान होना चाहिए था, लेकिन बार बार कहते कहते वह अपनी बात भूल जाते हैं। उनके भाषण लेखक उन्हें जो भी लिख के देते हैं उसको या तो वो ठीक से समझ नहीं पाते हैं या फिर उन्हें हर बात को हल्के में लेने की आदत पड़ गई है। आज मैं आपके सामने राहुल भैया के भाषणों के ऐसे ही कुछ प्रमुख अंश और बातें रखूंगा जिसको सुनकर आप भी हंसते हंसते परेशान हो जाएंगे। एक युवा होने के नाते मेरे मन में भी कभी-कभी संशय पैदा होता है कि आखिर वो नेता बनना चाहते हैं या कॉमेडियन। और मुझे लगता है कि ये एपिसोड देखने के बाद आपके भी मन में यह संदेह पैदा होने लगेगा। राहुल बाबा एक ऐसे राजनेता हैं जो केवल नेता हैं, केवल नेता जिन्हें नीति से कोई मतलब नहीं है, उनका राजनेता शब्द के राज से भी दूर दूर तक कोई नाता नहीं। <laughs> खास बात यह है कि राहुल गांधी जब कभी भी किसी बड़े मंच को संबोधित करते हैं या फिर सदन में भाषण देते हैं तो उनकी जबान विरोधी टिप्पणियां देने के चक्कर में फिसल जाती और वो अजीबो गरीब बयान दे बैठते। अब इसे राहुल गांधी की फिसलती जुबान कहा जाए या उनकी आदत, यह भी कहना कठिन है। सभी जानते हैं कि राहुल गांधी देश के 55 साल के युवा नेता हैं। क्या हैं? युवा नेता हैं और कांग्रेस पार्टी के चहेते हैं। जब कभी भी कांग्रेस पार्टी को फ्रंट पर करने की बात आती है तो राहुल गांधी खुद ब खुद या कहें गलती से आगे आ जाते हैं। कायनात भी उन्हें सभी से दीदार करने का मौका देती है। राहुल देश के लगभग सभी बड़े मुद्दों के बारे में जानते हैं और उन पर अपनी प्रतिक्रिया भी देते हैं, जो कभी कभी उचित होती है तो कभी उसके बातों का कोई सिर पैर नहीं होता है। अब ऐसे में पिछले कुछ दिनों और कुछ महीनों और सालों में राहुल गांधी की जुबान कई बार फिसली और भयानक फिसली, जिसमें कई ऐसे मामले हैं जो कि उन्हीं की तरह मजेदार हैं। अब आपको बताते हैं ऐसा कब कब और कहां कहां हुआ। इस सूची में सबसे ताजा मामला है राहुल गांधी की न्याय यात्रा के दौरान दिए गए भाषण का। जी हां, इस मौके पर भी चिरपरिचित अंदाज में राहुल गांधी ने बोलना शुरू किया और फिर क्या था, राहुल को पता ही नहीं चला कि वो क्या बोल रहे हैं।
सुबह उठते हो, चाय गरम करने के लिए स्टोव में कोयला डालते हो, उसको जलाते हो, कोयला आपके चीफ मिनिस्टर का।
राहुल गांधी असम की धुबरी में एक रैली को संबोधित कर रहे थे। यहां वह भारत जोड़ो न्याय यात्रा लेकर पहुंचे थे। इस दौरान उन्होंने यह बात कही। यही नहीं, राहुल की एक और कारस्तानी है। हाल ही में जब 5 राज्यों के चुनाव से ठीक पहले यानी कि 9 अक्टूबर को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में अपनी बात रखते हुए कांग्रेस नेता राहुल गांधी की जुबान जबरदस्त तरीके से फिसली। जी हां, इस पर भाजपा ने तंज कसते हुए कहा था कि उन्होंने चुनाव से पहले राजस्थान और छत्तीसगढ़ में हार मान ली।
मध्य प्रदेश में उनकी सरकार जारी है, राजस्थान में भी सरकार जारी है, छत्तीसगढ़ में भी जारी है, तेलंगाना में जारी, सॉरी उल्टा बोल दिया,
अब राहुल गांधी को कौन समझाने जाए? राहुल गांधी बयान तो दे देते हैं, भाषण तो दे देते हैं, बोल भी देते हैं, उसके बाद वो सोचते हैं कि उन्होंने क्या बोला है। अब किस भाषण के बाद उन्होंने जो बोला, उसके तुरंत बाद जब उनको गलती का एहसास हुआ, फिर उन्होंने कहा मैं उल्टा बोल गया, जिसका ठीकरा राहुल गांधी ने पत्रकारों के ऊपर फोड़ दिया। साथ ही कहा कि मैं आप लोग के कारण भ्रमित हो गया था। अब क्या कहा जा सकता है? बात यही नहीं खत्म होती है। राहुल गांधी के किस्से कभी कभी खत्म नहीं होते। इस सूची में एक और राहुल गांधी का ऐसा ही बयान शामिल है। जी हां, दिल्ली की रामलीला मैदान में कांग्रेस की हल्ला बोल रैली में राहुल गांधी ने बीजेपी पर वार करते हुए कहा था। उस बात को कौन भूल सकता है भला, क्योंकि राहुल गांधी उस वक्त कांग्रेस और बीजेपी के सरकार के दौरान महंगाई को कंपेयर कर रहे थे।
महंगाई, मेरे पास आंकड़े हैं। 2014 में एलपीजी का सिलेंडर 410 रुपए का था, आज 1050 रुपए का है। पेट्रोल 70 रुपए लीटर, आज तकरीबन 100 रुपए लीटर। डीजल 55 रुपए लीटर, आज 90 रुपए लीटर। सरसों का तेल 90 रुपए लीटर, आज 200 रुपए लीटर। दूध 35 रुपए लीटर, आज 60 रुपए लीटर। आटा 22 रुपए लीटर, आज 40 रुपए लीटर।
अब उन्हें कौन समझाए किलो और लीटर में फर्क क्या होता है। ठीक वही बात हो गई फिर से कि राहुल गांधी को समझाने जाओ तो उसका ठीकरा वो आपके सर फोड़ देंगे, फिर कहेंगे मैं आप लोग के कारण भटक गया था। एक और ऐसा ही कारामात राहुल ने अपने पाटन रैली के दौरान किया, जब उन्होंने कहा कि एक ऐसी मशीन लगाऊंगा कि एक साइड आलू घुसेगा और दूसरी तरफ सोना निकलेगा और पैसा इतना बनेगा कि आपको पता ही नहीं होगा कि पैसे का क्या करना
ऐसी मशीन लगाऊंगा, इस साइड से आलू घुसेगा, उस साइड से सोना निकलेगा। इस साइड से आलू डालो, उस साइड से सोना निकालो।
है। <laughs> उनके इस अद्भुत माने रोचक बात के बाद से सभी इस मशीन को ढूंढने में लग गए, पर हाथ सिर्फ निराशा आई, क्योंकि खास बात यह है, अब सुनिएगा जरूर, क्योंकि मशीन के इंजीनियर तो राहुल हैं और कॉन्सेप्ट भी उन्हीं का है, तो यह मशीन कहां मिलेगी? स्वयं राहुल गांधी के पास मिलेगी। एक और ऐसा ही मजाकिया वाकया राहुल गांधी ने भारत जोड़ो यात्रा के दौरान किया, जब उन्हें देश के युवाओं के बच्चों की चिंता हो।
जी हां, राहुल ने यात्रा के दौरान एक संबोधन दिया जिसमें उन्होंने राजस्थान के बच्चे को इंग्लिश की अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए, इस बात पे अपनी बात रखी।
राजस्थान के हर बच्चे को इंग्लिश की अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए। हर बच्चे को लगना चाहिए कि मैं हिंदी सीख सकता हूं, मैं अपनी मातृभाषा सीख सकता हूं, मगर मैं पूरी दुनिया के साथ कम्युनिकेट कर सकता हूं, मैं पूरी दुनिया के साथ बातचीत कर सकता हूं। अगर मुझे जरूरत पड़ी तो अमेरिका में जाके मैं हिंदुस्तान का झंडा लहराऊंगा।
फिर क्या था, राहुल गांधी बच्चों के बारे में इतना सोच रहे हैं, उनके भविष्य के बारे में सोच रहे हैं, तो लोग अचंभित हो गए। यह तो थी राहुल गांधी के सदन के बाहर की बयानबाजी। अब कुछ सदन के अंदर की बातें बताते हैं आपको। राहुल जब भाषण देते हैं तो उसमें रच बस जाते हैं। जी हां, सदन के अंदर के वायरल कंटेंट में एक ऐसा ही कंटेंट है जब राहुल ने स्पीकर सर को मैम कह दिया। लो, राहुल पहले बोलते हैं, बाद में उसका अर्थ समझते हैं। ठीक ऐसा ही हुआ, जब उन्हें समझ आया तो उन्होंने माफी मांगी।
Speaker madam, when sorry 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 chairman sir,
अगले नंबर पर है राहुल की वह बात जब राहुल कहते हैं कि पीएम बाहर नहीं जाते हैं, फिर तुरंत ही कहते हैं कि जब भी बाहर जाते हैं। अब इसका हम क्या मतलब समझें?
प्रधानमंत्री जी बाहर नहीं जाते हैं, नहीं बाहर जाते हैं मतलब अब्रॉड जाते हैं, ओबामा जी के पास, ट्रंप जी के पास जाते हैं, मगर अपना जो सिक्योरिटी कवर है, अपना जो सिक्योरिटी कवर है उससे बाहर नहीं निकलते हैं।
तो ये थी राहुल गांधी की सदन के अंदर की बयानबाजी और कारस्तानी। राहुल भाषण और बयानबाजी के अलावा अपने अनोखे एक्टिंग के लिए भी जाने जाते हैं। जी हां, देखिए।
No, this is not, no, this is not necessary. No. Nirmala ji.
तो दोस्तों, यह थी राहुल गांधी के जीवन की कुछ बड़ी और महत्वपूर्ण उपलब्धि जिसके विकास में कोई भी कसर नहीं छोड़ते हैं वो। आज की इस कड़ी में बस इतना ही। और भी खबर के लिए देखते रहें uday india digital को। धन्यवाद।